नमस्कार दोस्तों, Zaika Special में एक बार फिर से स्वागत है एक नई रेसिपी के साथ में। तो आज लेके आई हूँ मैं अष्टमी और नवमी के प्रसाद की रेसिपी, जो ना जिसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान तरीके से हमने बनाया है। एक कटोरी हमने ना काले चने को रात भर भिगो के रखा था, इसे धोकर छान लिया है। कुकर में इसे डाल लेंगे, पानी ऐड कर लेंगे, नमक डाली हूँ स्वाद अनुसार और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और फिर इसे मीडियम फ्लेम पे ना दो सीटी हम लगा लेंगे। आप जल्दी में बना रहे हो तो दो से तीन सीटी भी आप लगा सकते हो। और फिर ना इसे हम थोड़ी देर के बाद जब ये सीटी लग जाएगी ना तो इसे रेस्ट करने के लिए रखेंगे और फिर बाकी सारी चीज़ों की तैयारी हम तब तक कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने दो सीटी लगा लिया है, रेस्ट करने देंगे। और यहाँ पूड़ियों की तैयारी कर लेते हैं। तो गेहूँ का आटा ली हूँ, नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच हमने ना घी का इस्तेमाल किया, आप रिफाइंड तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर जैसे नॉर्मल आटा थोड़ा सा सख्त ही लगाना है, आप लगा सकते हो या नॉर्मल आटा भी लगा सकते हो। थोड़े थोड़े पानी को ऐड करके हम इसका आटा लगा लेंगे। तो इस बार नवरात्रि में ना बहुत ही आसान तरीके से जल्दी से आप इस तरह से प्रसाद बना के तैयार कर सकते हो। आटा हमने लगा लिया है, दस मिनट के लिए ढक कर ना इसे हम रेस्ट करने के लिए रखेंगे। और यहाँ पे तब तक देख लेते हैं चने को। तो यहाँ पे देख सकते हैं काले चने जो है ना काफ़ी अच्छे से बॉयल हो गए हैं। और ये दिखाती हूँ यहाँ पे मैश करके काफ़ी अच्छे से ये पक चुका है। अब इसको हम इसकी मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ना एक चम्मच घी डाला है पैन में और गर्म कर लेंगे। जीरा डाली हूँ, फिर इसमें हरी मिर्ची हमने दो तरीके से काट के लिया है और यहाँ पे अदरक डाल के थोड़े से ना हल्का सा इसे सॉफ्ट कर लेंगे। फिर हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर डाल लेंगे, मसालों को ऐड कर लेंगे और मसालों को भी थोड़े से पका लेंगे। फिर जो हमने काले चने को ना पका के रखा है ना उसे डाल लेंगे इस मसालों में। अब इसे बाकी सारी मसाले ऐड कर लेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाली हूँ, अमचूर पाउडर और गरम मसाला डाली हूँ, सभी को मिक्स कर लेंगे। और बस थोड़े से ना पानी जब सूख जाएंगे तो बस ये तैयार है। तो एक से दो मिनट के लिए हमने ढक के इसे फिर से पका लिया है। देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ये पक गया है। और इसमें धनिया पत्ती ऐड कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो काले मसाले, काले चने हमने बना के तैयार कर लिया है। और अब हम हलवे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ना तीन चम्मच घी का इस्तेमाल किया है। सूजी ली हूँ आधा कटोरी और अच्छे से ना हम इसे भून लेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए, हल्का गुलाबी कलर इसमें आ जाएगा ना तो बहुत ही अच्छा सा हलवा बन के तैयार होता है और सोना टेस्ट भी होता है हलवे में। तो ये देख सकते हैं कलर काफ़ी चेंज दिख रहा है।
और यहाँ पे ड्राई फ्रूट डाल लेंगे जो भी मनपसंद हो। फिर किशमिश हमने ना बाद में इसमें ऐड किया है और थोड़े से सूजी के साथ में इसे हम भून लेंगे। और फिर इसमें हमने एक गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। और फिर इसमें हम चीनी डालेंगे तो मीठा आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। हमने आधा कटोरी इस्तेमाल किया है चीनी। और इलायची पाउडर डालेंगे, मिक्स कर लेंगे इसे और ढक करना बस एक से दो मिनट के लिए हम पकने देंगे जब तक कि सूजी काफ़ी अच्छे से फूल ना जाए। तो आज की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नई रेसिपी की नोटिफिकेशन ना आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से सूजी जो है वो पक गया, फूला फूला दिख रहा है। और यहाँ पे हमने ना किशमिश को भी थोड़े से डाल के ऐड कर लिया है। और फिर इसे डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देख सकते हैं हलवा भी तैयार हो गया है। और यहाँ पे जो हमने आटे लगा के रखा था पूड़ियों के लिए वो भी रेस्ट कर लिए हैं। तो अब मैं यहाँ पे पूड़ी भी आपको बना के दिखाती हूँ। छोटे छोटे बॉल को लेकर और फिर हम यहाँ पे पूड़ियों की तरह इसे बेल लेंगे। और यहाँ पे बेलने के लिए हमने तेल का इस्तेमाल किया है और डालकर इसे बेल लेना है। और तेल को हमने ना तब तक के लिए इसे गर्म करने के लिए रख दिया है। तो इसी तरह से सारी पूड़ियों को भी हम फ्राई कर लेंगे। बहुत आसान तरीके से आराम से पूड़ियाँ तैयार हो जाती हैं। और इसी तरह से अष्टमी नवमी के प्रसाद हमने तैयार कर लिया है। हलवा पूड़ी और मसाला काले चने की भी सब्ज़ी हमने तैयार कर लिया है। तो इस तरह से देख सकते हैं पूड़ियाँ सारी तैयार हो गई है। थाली भी हमने यहाँ पे सर्व कर लिया है। तो तब तक इसे आप इसी तरह से प्रसाद को बना के ट्राई कीजिए, बहुत ही जल्दी बनता है। और मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you, bye bye.